Students, welcome to Preprise online classes. जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो है अलंकार। देखिए, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और हर एग्जाम में पूछा जाता है और बच्चों को टफ भी लगता है। आज हम उसको इजी वे से समझने का प्रयास करेंगे किस तरह से क्या अलंकार को समझा जाता है। देखिए, अलंकार का शाब्दिक अर्थ की बात करें तो उसका मतलब होता है आभूषण। जिस तरह से एक स्त्री अपने आप को ए, मतलब सजाने के लिए आभूषणों का प्रयोग करती है, उसी तरह से जो कवि लोग होते हैं वो अपने काव्यों की सुंदरता बढ़ाने के लिए अलंकारों का प्रयोग करते हैं। अब अलंकारों की बात करें तो अलंकार तीन प्रकार के होते हैं। पहले आपसे क्वेश्चन यही पूछा जाएगा कि अलंकार कितने प्रकार के होते हैं, तो अलंकार तीन प्रकार के होते हैं, शब्दालंकार, अर्थालंकार और उभयालंकार। तो सबसे ज़्यादा कवियों ने शब्दालंकार का ही प्रयोग किया है और शब्दालंकार के टाइप भी होते हैं, उसी तरह से अर्थालंकार के टाइप होते हैं और उभयालंकार एग्जाम में कभी नहीं पूछा जाता। ठीक है, वैसे दो ही अलंकार होते हैं, लेकिन अगर टाइप पूछा जाए तो तीन होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम शब्दालंकार की बात करें। शब्दालंकार का मतलब होता है जिसमें शब्दों की सुंदरता पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। जो शब्द होते हैं उसको कवियों कवि जो होते हैं शब्दों की सुंदरता पर ज़्यादा ध्यान देते हैं। अर्थालंकार की बात करें तो उसमें अर्थ की सुंदरता पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, सबसे पहले हम बात करें तो सबसे पहले हमारे पास आता है अनुप्रास अलंकार। कौन सा अलंकार आता है? अनुप्रास अलंकार। इस अलंकार में क्या होता है, किसी व्यंजन वर्ण की आवृत्ति होती है, यानी किसी व्यंजन वर्ण जब बार बार आता है, बार बार उसकी पुनरावृत्ति हो रही होती है, तो उसको कहते हैं अनुप्रास अलंकार। ठीक है, तो जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल लिखे हैं कुछ कि तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए। क्या लिखा है? तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि त यहाँ पे भी आया, यहाँ पे भी त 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 आया। तो यही तो है, इसका परिभाषा कह रही है कि यदि व्यंजन वर्ण की आवृत्ति बार बार हो रही है तो उसको हम कहते हैं अनुप्रास अलंकार। तो यहाँ पे त वर्ण की आवृत्ति बार बार हो रही है। आगे लिखा है चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी जलथल में। तो च च च इस तरह से च च वर्ण की जो है आवृत्ति बार बार हुई, इस कारण से ये अनुप्रास अलंकार है। फिर लाली मेरे लाल की जित देखूं तित लाल, लाली देखन मैं गई मैं भी हो गई लाल। तो यहाँ पे क्या है, ला ल ल ल ल शब्द देखेंगे आप तो बहुत ही ज़्यादा बार आया। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रही है, इस ल शब्द की आवृत्ति बार बार हुई, that's why ये कौन सा अलंकार है, अनुप्रास अलंकार है। आप समझ गए होंगे, क्लियर। आगे बढ़ते हैं, फिर आता है डियर स्टूडेंट्स यमक अलंकार। यमक अलंकार में क्या होता है, जिस काव्य में समान शब्द के अलग अलग अर्थों की आवृत्ति हो वहां यमक अलंकार होता है। यानी यहाँ पे क्या होगा कि आपको शब्द बार बार देखने को मिलेगा। शब्द, यहाँ पे वर्ण की बात नहीं कर रहा हूं मैं, यहाँ पे शब्द की बात कर रहा हूं। यहाँ पे शब्द बार बार देखने को मिलेगा, लेकिन उस शब्द के अर्थ अलग अलग होंगे। एक ही शब्द आपको दो से बार ज़्यादा बार देखने को मिल सकता है, लेकिन हर बार उसका अलग अलग अर्थ होगा। जैसे यहाँ पे लिखा है कनक, कनक कनक ते काम सो गुनी मादकता अधिकाय, या खाए बोरात नर या पाप बुराए। क्या लिखा है? कनक कनक ते सो गुनी मादकता अधिकाय, या खाए बोरात नर या पाए बोराए। अच्छा, यहाँ पे कनक कनक दो बार आ गया, लेकिन इस कनक का मतलब कवि ने दो बार अलग अलग लिया। एक बार कनक का मतलब लिया है धतूरा और एक बार कनक का मतलब लिया है गेहूं। क्या मतलब लिया है? कनक का मतलब गेहूं लिया है और दूसरी बार लिया उसने धतूरा। वैसे भी कनक के अलग अलग होते हैं, कनक सोने को भी कहा जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर? ये होता है। जैसे एक और मैं एग्जाम्पल आपको बताऊं, कई बार सजना है मुझे सजना के लिए, मैंने एग्जाम्पल बता दिया, सजना है मुझे सजना के लिए, तो ये सजना शब्द दो बार है, लेकिन सजना है मुझे सजना के लिए, एक में सजना क्या मतलब है? सजना का मतलब श्रृंगार है और सजना मतलब साजन है। तो दोनों शब्द सजना सजना हमने लिए, लेकिन सजना के दोनों बार अलग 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 अर्थ हुए। तो ये जो होते हैं ये यमक अलंकार के एग्जाम्पल होते हैं। तो इस तरह से आप इसकी पहचान कर सकते हैं। आगे देखिए श्लेष अलंकार। अच्छा, श्लेष अलंकार क्या होता है? तो श्लेष का अर्थ ही होता है चिपकना। श्लेष का अर्थ क्या होता है? चिपकना होता है। जिस शब्द में एकाधिक अर्थ हो उसे श्लिष्ट शब्द कहते हैं, जिसमें एक से अधिक अर्थ हो, ठीक है। और आपको देखने को मिलेगा कि एक चिपका हुआ, जबरदस्ती चिपकाया हुआ कुछ ऐसा उस काव्य में आपको देखने को, पंक्तियों में देखने को मिल सकता है। जैसे रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए ना उबरे मोती मानुष चून। क्या है? बहुत ही, और मेरे हिसाब से ये एग्जाम्पल इस श्लेष अलंकार में इतनी बार पूछा जाता है, बहुत यही एक एग्जाम्पल है जो बार बार पूछा जाता है। क्या है? रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए ना उबरे मोती मानुष चून। तो यहाँ मोती के अर्थ में चमक, मनुष्य के अर्थ में प्रतिष्ठा और चूने के अर्थ में जल, ये लिया गया है। तो ये हमारा होता है श्लेष अलंकार। क्लियर है? पानी जो है ना एक श्लिष्ट शब्द है, तो यहाँ पे मोती के अर्थ में उसको चमक के रूप में लिया गया, मनुष्य के अर्थ में प्रतिष्ठा और चूने के अर्थ में जल, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। फिर आता है वीप्सा। वीप्सा अलंकार। वीप्सा अलंकार में क्या होता है? हमें आदर, घबराहट, आश्चर्य, घृणा, रोचकता आदि प्रदर्शित करने के लिए किसी शब्द को दोहराना ही वीप्सा अलंकार होता है। क्या क्या? आदर, घबराहट, आश्चर्य, घृणा, रोचकता आदि दर्शाने के लिए किसी शब्द को दोहराना वीप्सा अलंकार होता है। जैसे मधुर मधुर मेरे दीपक जल, विहग विहग फिर चहक उठे ये पुंज पुंज, और कल कुजित का उर का निकुंज चिर शुभग सुभग। ठीक है, तो ये वीप्सा अलंकार है। तो इसमें आदर, घबराहट, आश्चर्य, घृणा, रोचकता इस तरह का आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, ठीक है, और कई बार इसमें प्रश्न का भी होता है, जीवन क्या है, निर्जर है और मस्ती ही इसका पानी है। तो इस तरह से आपको आदर, घबराहट, आश्चर्य, घृणा, रोचकता, ऐसी, ऐसी इस, इस तरह से शब्दों को दोहराना, ये होता है हमारा वीप्सा अलंकार। फिर आता है रूपक। जब उपमेय पर उपमान का निषेध रहित आरोप है, जब उपमेय का उपमान का निषेध रहित आरोप करते हैं तब रूपक अलंकार होता है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, उपमेय में उपमान का आरोप का अर्थ होता है दोनों में अभिन्नता या किस तरह का अभेद दिखाना, ये होता है। ठीक है, यहाँ पे ये नहीं आएगा। बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट पे डुबो रही, तारा घट उषा नागरी, ये होता है हमारा रूपक अलंकार कि जहां पे उपमेय का उपमान का निषेध रहित आरोप करते हैं तब होता है हमारा रूपक अलंकार, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर? उपमेय का उपमान पर निषेध और निषेध रहित आरोप करते हैं। अब उपमेय और उपमान क्या होता है? उपमान होता है जिसकी हम तुलना कर रहे होते हैं, जिसके बारे में हम बता रहे होते हैं, उपमेय होते हैं जिससे तुलना कर रहे होते हैं, ये होता है उपमान और उपमेय। ठीक है, जिस तरह से हमने पीछे एक विशेषण वाले टॉपिक में हमने बात की थी, विशेषण और विशेष्य, विशेष्य, ठीक है, तो जिसकी विशेषता के बारे में हम बता रहे हैं वो है विशेष्य, और जिसके मतलब जो हम बता रहे हैं कि कैसा है, कोई काला है, गौरा है, तो वो होता ही विशेषता, तो उसे हम कहते हैं विशेषण। उसी तरह से उपमान होता है और उपमेय होता है, सेम होता है बिल्कुल। तो क्या होता है, उपमान पर उपमेय पर उपमान का निषेध रहित आरोप होता है, तब रूपक अलंकार होता है। आगे देखते हैं उत्प्रेक्षा। जहां में उपमेय उपमेय में उपमान की संभावना का वर्णन हो, यदि पंक्ति में देख, ध्यान से सुनिएगा, यदि पंक्ति में किसी काव्य की रचना में आपको ये शब्द देखने को मिले, ज्यों, मानो, जानो, इब, मनु, जनु, जान पड़ता है इत्यादि हो, तो मानना चाहिए कि वहां पे उत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग हुआ है। क्या कौन कौन से शब्द हैं? जो, मानो, जानो, इब, मनु, जनु, जान पड़ता है, तो वहां पे उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। जैसे सखी सोहत गोपाल के उर्गुजन की माला, बाहर जसत मनो पिए दावानल की ज्वाला। तो यहाँ उपमेय जो है गुंजन की माला, ज्वाला की संभावना प्रकट की गई है। और खास तौर पे इसकी पहचान होती है कि जो शब्द ऊपर लिखे हैं यहाँ पे आपको, जहाँ पे जिस भी काव्य रचना में आपको ये देखने को मिले वहाँ पे ध्यान रखिएगा उत्प्रेक्षा अलंकार होता है।
फिर आता है अतिशयोक्ति। नाम से ही स्पष्ट होता है किसी के बारे में कुछ ज़्यादा ही बता देना, अतिशयोक्ति कर देना, अतिशयोक्ति ज़्यादा ही बढ़ा चढ़ाकर किसी बात को कह देना। जहां किसी बात का वर्णन काफ़ी बढ़ा चढ़ाकर कर दिया जाए वहां अतिशयोक्ति अलंकार होता है। जैसे कवि ने कहा कि आगे नदियां पड़ी अपार, घोड़ा कैसे उत्पर पार, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। यानी महाराणा प्रताप का घोड़ा था चेतक। आगे कहा, कवि कहता है कि आगे नदियां पड़ी अपार, घोड़ा कैसे उतरा पार, राणा ने इस बारे में सोच ही रहा था कि घोड़ा उस पार पहुंच गया। मतलब किसी भी बात को बढ़ा चढ़ाकर कह देना, ये होता है हमारा अतिशयोक्ति अलंकार। ठीक है, तो इस तरह के एग्जाम्पल पूछे जाते हैं और ये एक दो दो तीन तीन एग्जाम्पल भी अगर आप रट लोगे तो इससे बाहर कभी नहीं पूछे जाते हैं। क्लियर? ये है हमारा अतिशयोक्ति अलंकार। फिर आता है व्यतिरेक। व्यतिरेक अलंकार क्या होता है? इस अलंकार में उपमान की अपेक्षा को काफी बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया गया है। ये आपको ध्यान रखना है, उपमान की अपेक्षा काफी बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया गया। जिनके जस प्रताप के आगे शशि मलिन रवि शीतल लागे। मतलब आप देखेंगे कि उपमान की अपेक्षा जिसकी बारे में वो कभी बात कर रहा है और जिससे तुलना की जा रही है उससे भी कहीं जाकर बढ़ाकर बात कह देता है कभी कि जिनके जस प्रताप के आगे शशि मलिन रवि शीतल लागे, कि उनके यश प्रताप के आगे बात करें तो रवि शीतल लागे, यानी कि सूरज भी ठंडा लगता है, जिनका इतना यश प्रताप है। तो यहाँ पे हम देखेंगे तो उपमेय यश और प्रताप को उपमान शशि और सूर्य से भी उत्कृष्ट बता दिया, ये आपको ध्यान रखना। ठीक है, तो ये होता है हमारा व्यतिरेक अलंकार, जहां मतलब उपमेय की उपमान से तुलना नहीं, उससे भी बढ़ा चढ़ाकर बता दिया जाए, उससे भी उत्कृष्ट बता दिया जाए, तो वो होता है व्यतिरेक अलंकार। ठीक है, तो ये थे अलंकारों के विभिन्न प्रकार। I hope आप समझ गए होंगे। बाकी आप मॉक टेस्ट लगा सकते हैं, वहां से आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। धन्यवाद।